हेलो गाइस, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 31 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 2 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट पौधों को जानिए। आज हम देखेंगे जड़ के बारे में। आज हम जानेंगे जड़ किसी पौधे में जड़ मिट्टी के अंदर उपस्थित होती है। तो किसी भी पौधे में जड़ जो है वो मिट्टी के अंदर उपस्थित होती है। पौधों में जड़ तंत्र दो प्रकार का होता है, मुसला जड़ और रेशेदार जड़। तो देखो मिट्टी के अंदर जो ये सोइल के अंदर जो पौधे का भाग होता है उसे हम क्या कहते हैं, जड़ कहते हैं। ये कहाँ उपस्थित होता है, मिट्टी के अंदर। और दो प्रकार का होता है, मुसला जड़ और रेशेदार जड़। अब देखो यहाँ पे कुछ दिया गया है जिसे हम समझते हैं। खुले मैदान में जाइए और कुछ खरपतवार पौधों को मिट्टी से खोद कर निकालिए। आप एक गार्डन में जाइए और वहाँ पे जो खरपतवार होते हैं, जो एक्स्ट्रा वीड्स होती है ना, उससे आप खोद कर निकालने की कोशिश कीजिए। जैसे उखाड़ते हैं ना उस तरह से कोशिश कीजिए। क्या घास आसानी से निकलती है? तो आप देखेंगे कि जब आप निकाल रहे हैं तो वो आसानी से नहीं निकलती है। ठीक है, इसके साथ एक और एक्टिविटी देखते हैं। पहले इसे समझते हैं। यदि आपने नहीं कहा तो आपने ठीक कहा, ये आसानी से नहीं निकलते हैं। सेकेंड एक्टिविटी क्या है, 3-4 चने के बीजों को गिल्ली रुई में रखिए और पानी डालकर रुई को हमेशा नम रखिए जब तक कि बीज अंकुरित होकर नवोद्भिद नहीं बन जाते। तो आपको क्या करना है, रुई कॉटन होती है ना, रुई लीजिए, उसके अंदर चने जो होते हैं अपने घरों में जो आप यूज़ करते हो चने की सब्जी ना, वो वाले चने लीजिए और उसको हल्का सा भिगो कर रख दीजिए। 2-3 दिन के बाद जब चने जो अंकुरित हो जाएंगे, आप देखेंगे कि 2-3 दिन बाद क्या होंगे, जो चने हैं ना इस, इस टाइप के होते हैं ना चने, वो क्या हो जाएंगे, अंकुरित हो जाएंगे। चने क्या हो जाएंगे, अंकुरित हो जाएंगे और यहाँ से उनमें जड़ें निकल जाएंगी। एक सप्ताह बाद उन्हें खींच कर रुई से बाहर निकालिए। अब क्योंकि आपने क्या किया हुआ है, इसको रुई से कवर किया हुआ है, तो ये जो जड़ें हैं ये रुई के अंदर तक पेनेट्रेट हो जाएगी, मतलब रुई के अंदर तक चली जाएंगी। तो क्या आप जड़ों को रुई से आसानी से निकाल सकते हो? तो आप देखेंगे कि नहीं, आप जड़ों को रुई से आसानी से इस तरह को अंदर ही, जैसे कॉटन होगी ना, तो उसके अंदर तक रुई चली, जो जड़ें हैं चने की वो अंदर तक चली जाएंगी। तो जड़ों को रुई से निकालना आसान नहीं है। ध्यान से समझे आप, क्या इसका मीनिंग क्या हुआ ये समझते हैं। देखो क्या कहा जा रहा है कि इसका अर्थ है कि पौधों को मिट्टी में मजबूती से जकड़े रखती है। तो जड़ें क्या करती है, मिट्टी के अंदर पौधे को जकड़े रखती है और मिट्टी से पौधे का, इसे क्या कहा जाता है, मिट्टी में पौधे का स्थिरक कहा जाता है। मतलब कि इसको होल्ड करके रखती है प्लांट को ना। जैसे कि ये देखो ये जड़ है, ये क्या करेगी, ये प्लांट आगे ये ऊपर स्टेम हो जाएगा, तना हो जाएगा ना, ये प्लांट को होल्ड करके रखती है, पकड़े रखती है, ये मिट्टी में उसको मजबूती से क्या करे रखती है, पकड़े रखती है। ठीक है, अब देखो एक क्रियाविधि दी गई है यहाँ पे। यहाँ पे देखो दो प्रकार की जड़ों के बारे में बताया गया है। दो प्रकार की जड़ें होती है, एक होती है मुसला जड़ और एक होती है रेशेदार जड़। जैसे कि सेम और आम, इनकी जड़ कैसी होती है, मुसला जड़ होती है, जबकि गेहूं और मक्का, इनकी जड़ कैसे होती है, रेशेदार। इसे हम अच्छे से भी समझेंगे, पहले हम एक्टिविटी दी गई है जिसे हम करते हैं।
किसी खुले मैदान में एक जैसे दो खरपतवार लीजिए, ध्यान रखिए कि इनकी जड़ों को कोई नुकसान ना हो। आपको क्या करनी है, खरपतवार को ध्यान से उखाड़ना है और क्या करना है, खुले मैदान से खरपतवार लीजिए और उसको क्या करना है, खरपतवार को एक एक गमले में, जैसे एक गमला हमने यहाँ पे लगाया, बी गमला हमने यहाँ पे लगाया, इसके अंदर आपको रोप देना है। ए में मिट्टी डाल लगा दीजिए, दूसरे पौधे की जड़ों को काटकर दूसरे गमले बी में लगा दीजिए। एक जैसे एक की तो जड़ इस तरह से आई तो क्या किया आपने, इस तरह से जड़ों समेत लगा दिया, दूसरे की जो जड़ थी ना एक्स्ट्रा जड़, उसको क्या कर देना, काट देना है। इसे नियमित रूप से जल देते रहिए। एक सप्ताह बाद में देखिए आपको क्या करना है। देखो एक्टिविटी में क्या कहा गया है, समझना जरूरी है। देखो क्या कहा गया कि दो आपको पौधे लेने, खरपतवार लेनी है, एक की तो जड़ों को जैसे एज it is रहने देना है, इसको बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाना, दूसरे की जो जड़ है उसको आप काट दीजिएगा साइडों से, ठीक है। तो क्या दोनों, अब एक उसको हफ्ते तक पानी दीजिए, क्या दोनों पौधे स्वस्थ हैं? दोनों पौधों में नियमित रूप से जल दिया गया, परंतु देखा गया कि जिस पौधे की जड़ नहीं थी वह सूख गया। तो जिसकी जड़ नहीं थी जिस पौधे की, वो क्या हुआ, वो सूख गया। क्यों? जड़ों का काम क्या है, पानी का अवशोषण करना, सोयल से पानी का अवशोषण करना, यानी जड़ें पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम करती है। पानी पौधे के अंदर, यहाँ से पानी क्या करती है, जो जड़ें हैं वो क्या करती है, मिट्टी के अंदर से वाटर लेती है, पानी लेती है और पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचाती है, ठीक है। अब देखते हैं मुसला जड़ और रेशेदार जड़ में क्या अंतर है, क्या कहा गया है मुसला जड़ और रेशेदार जड़। यह जड़ मुख्यतः जड़ों की शाखाएं निकलती हैं। इसमें क्या होता है, देखो इस तरह से शाखाएं निकल गई, एक तीन, देखो इस तरह से शाखाएं निकलती हैं, इसे हम क्या कहते हैं, मुसला जड़ कहते हैं। मुख्य जड़ मिट्टी की गहराई में उगती है, जैसे सेम आम। मुसला जड़ वाले पौधे की पत्तियों का शिरा विन्यास जालिका रूपी होता है। देखो क्या होता है, जैसे कि इसमें से एक जड़ निकली, यहाँ से डायग्राम से समझो, मुसला जड़ में क्या होगी, इस तरह से एक प्राइमरी जड़ निकलती है और उसी से क्या होगी, आगे की शाखाएं निकलती रहेगी, नेटवर्क बनता रहेगा, ठीक है। इस तरह से जड़ निकलती है, इसे हम क्या कहते हैं, मुसला जड़ कहते हैं। अब यहाँ पे एक बात और समझो, जिस पौधे की जड़ मुसला होगी ना, उसमें जो पत्ती होगी उस, वो उसका जालिकावर्त शिरा विन्यास होगा। हमने पढ़ा था ना शिरा विन्यास कैसा होगा, जालिका रूपी, ठीक है। शिरा विन्यास भी कैसा होगा, जालिका रूपी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या कहा गया है, रेशेदार जड़। अब रेशेदार जड़ें क्या होती हैं, तनों के आधार से निकलने वाली जड़ों का गुच्छा। जैसे कि ये ये देखो यहाँ पे हमने ये माना तना है, तो इसके आधार से देखो कोई एक जड़ नहीं निकलेगी, काफी सारी जड़ें एक ही जगह से निकल जाएगी, देखो गुच्छा निकल जाएगा, उसे हम क्या कहते हैं, रेशेदार जड़। जड़ों का गुच्छा पतला तथा रेशेदार होता है, जैसे कि गेहूं और मक्का। रेशेदार जड़ वाले पौधों का पत्तियों का शिरा विन्यास समांतर शिरा विन्यास होता है। ऐसे जिनकी जड़ें होंगी ना, जिन पौधों की, उनका जो शिरा विन्यास है वो कैसा होगा, समांतर। इस तरह से हमने पढ़ा था ना समांतर शिरा विन्यास और जालिका शिरा विन्यास। ऐसे जो पौधे होंगे जिनकी जड़ इस तरह से होगी, रेशेदार जड़ होगी, उनकी जो पत्तियां होंगी उनमें कैसा, उनकी पत्तियों के अंदर कैसा शिरा विन्यास मिलेगा, समांतर शिरा विन्यास। और जिनकी जड़ें मुसला जड़ें होंगी उनकी पत्तियों का शिरा विन्यास कैसे होगा, जालिका रूपी, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन है जिन्हें हम समझते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, जड़ों के कार्य लिखिए। तो आइए करते हैं इसे सॉल्व।
तो देखिए क्या आंसर होगा। आंसर नंबर वन, जड़ें मिट्टी से जल अवशोषण का कार्य करती है। क्या कार्य करते हैं? जड़ जल अवशोषण का मतलब पानी को अवशोषित करती है तथा जड़ें पौधे को मिट्टी में मजबूती से जकड़े रहती है। तो ये हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर कि जड़ें मिट्टी से जल अवशोषण का कार्य करती है तथा जड़ें पौधे को मिट्टी में मजबूती से जकड़े रखती है। अब देखते हैं नेक्स्ट। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कहा गया है कि मुसला जड़ और रेशेदार जड़ों में अंतर बताना। आपको क्या करना है? मुसला जड़ और रेशेदार जड़ों में अंतर बताना है। तो यहाँ से देखो ये हो जाएगा पूरा डायग्राम समेत बनाइएगा आप, आंसर हो जाएगा सेकंड का आपका। ठीक है, ये क्या हो जाएगा? सेकंड आंसर हो जाएगा। और अगर आपको शॉर्ट में करना है तो एटलीस्ट आपको ये वन पॉइंट तो लिखना ही होगा। ठीक है, या तो सिर्फ ये वन पॉइंट लिख दीजिएगा और अच्छे नंबर लेने हैं तो आपको पूरा पॉइंट यहाँ पर लिखने होंगे। प्रश्न नंबर तीन में देखो क्या कहा गया है, किसी पौधे में जड़ मिट्टी के अंदर का डैश भाग है। तो यहाँ पे लिख दीजिए अंदर, यहाँ पे अंदर ही आपको दिखाना था कि अंदर मतलब इनसाइड प्रेजेंट होता है ना, तो यहाँ पे आप लिख देंगे अंदर उपस्थित होता है। क्या लिख देंगे? अंदर उपस्थित होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए ये क्योंकि फिलिंग द ब्लैंक्स गलत हो गया, तो किसी पौधे में जड़ मिट्टी के अंदर उपस्थित होती है, इस तरह से लिख देंगे। बी में देखिए पौधों में डैश प्रकार की जड़ें होती हैं। पौधों में दो प्रकार की जड़ें होती है, एक मुसला जड़ और एक रेशेदार जड़। नेक्स्ट देखिए जिन पौधों की पत्तियों में जालिका रूपी शिरा विन्यास होता है उनमें जड़ें कैसी होती है? मुसला जड़। तो यहाँ का आंसर सी का आंसर क्या हो जाएगा? मुसला जड़। और रेशेदार जड़ वाले पौधों की पत्तियों का शिरा विन्यास समांतर शिरा विन्यास होता है। तो ये हो जाएगा आपका डी का आंसर। ये क्या हो जाएगा? डी का। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.